अत्तिन भुजा ट्रेक्किंग आज के वीडियो में आप से शेर कर रही हूं इस तीन भुजा करना टक्वेजिक मगलू डिस्टिक में हैं हलो फ्रेंट्स वेलक़म टुसिंपली सादू फ्रेंट्स इस वीडियो को एंद तक जरूर देखिए लाइक एंड शेर करना ना भुल है कि एतिना बुजा मींस ऑक्स शोल्डर इसकी उंचाई 4265 फीट है आप देख सकते हैं कि यह पर्वत बिल्कुल ऑक्स का शोल्डर चैसा ही दिख रहा है बहुत सारे क्राफ्ट और ट्रावी वीडियोस को देखने के लिए इस चानल को जरूर सब्सक्राब कीजिए एतिना भुजा चिकाबगलूर से लगबग 43 किल्योमीटर स्थूरी पर है और मूडी में 25 क्ली सूरी पर है से पारकिंग के पास हाईसला पीरेंड में निर्माड किया गया वह एक बांद में जरूर विजिट कीजिएगा सही कि वेहिकल पार्क करने के बाद हैसे हमारा ट्रेकिंग स्टार्ट होता है यहां पर ट्रेकिंग करने का टाइमिंग से सुबह 7 बज़े से शाम के 4 बज़े तक ट्रेकिंग डिस्टेंस 2 किलो मिटर्स है ट्रेकिंग करते वक्त शूस पहन के जाईएगा और पानी का बोतल ज़रूर केरी कीजिए क्यूंकि रास्ते में ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी नहीं है थोड़ा दूर चलके जाने के बाद इस व्यूपॉइंट के पास आपके लेफ्ट साइड में एक ब्लू कलर का शेट दिखाई देगा वहाँ पे एंट्री टिकेट मिलता है और एंट्री टिकेट का प्राइज है 50 रूपिस ऐसे ही थोड़ा आगे चलके गए तो आपको ऐसे दो रास्ते दिखाई देते हैं यहाँ पे आपको राइट साइड में जाना है इस जग में आपको तीन रास्ते दिखाई देते हैं दो रास्ते में पत्तर रखा हुआ है आपको बीच के रास्ते में से जाना है आपको बीच के रास्ते में से जाना है प्रेंट्स यहाँ तक तो हम आराम से चल के आ सकते हैं लेकिन टॉप अफ दा हिल ट्रेकिंग करने में थोड़ा मुश्किल है यहाँ पर लोव मॉक्टे टू करनडा मुवी सौंग का चितरी करन हुआ है जाएब उरेकिन टॉप बीच करने मुवी सौंग करने लेकिन गट्ड़श्ड़ाव मॉक्टे टॉप नवड़ाब गट यहाँ झाल अभी हम टॉप आफ दा हिल में हैं यहां से हम यहां नाजारा देख सकते हैं मॉर्निंग मीस्ट था तो हमें नाजारा ठीक से दिकाई नहीं दिया लेकिन एतिन बुजा टेकिंग हमने पूरा एंजोई किया मॉर्निया देख स्चाईब एंजोजा टेकिया लेकिंग हमत क। आपका लेकिंग मॉर्णा पुर मॉर्निया यहां से हमें लेक्टना बुट करें अटो झाल झाल प्रेंट्स और एक ट्रावेल वीडियो के साथ आप से फिर मिलूंगी तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड